अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? देखिए फ्रेंड्स, कितना खूबसूरत फूल खिला हुआ है गुलाब का और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अगर गुलाब का फूल ना खिले गार्डन में तो सूना सूना सा रहता है। और जब गुलाब का फूल खिलता है तो अपनी खूबसूरती के साथ अपनी खुशबू भी बिखेरता है गार्डन में, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और देखिए spring season start हो गया है, बहुत अच्छे अच्छे फूल खिलने लगे हैं, लेकिन जो बारिश हुई है उससे कुछ प्लांट भी ख़राब हो गए हैं। मिट्टी गीली ज़्यादा बनी रहती है, इससे प्लांट ख़राब भी हो जाते हैं। तो पिटूनिया बहुत ज़्यादा नाजुक प्लांट होता है तो उसमें फंगस ज़रूर लग जाती है। और देखिए जो सीड से रेडी हुए हैं ये प्लांट, ढेरों बन गए थे ये प्लांट, तो हमने लगा दिए थे हर जगह पे, हर गमले में, पॉट में, ग्रो बैग में, तो बहुत अच्छे से इनमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है। और ग्लाडिया तो हमेशा ही फूलों से भरा रहता है, ये ज़रूर लगाएं अपने गार्डन में। और जो सूख जाएं फूल तो उन्हें तुरंत हटा दें, इससे और भी अच्छे से फ्लावरिंग होती है भर भर के। बहुत ढेरों कलियां आती हैं और हमेशा इस पर फूल खिले ही रहते हैं। गार्डन में बहुत खूबसूरती ऐड करता है, ज़रूर लगाएं इसको। हमने तो ढेरों कटिंग से बनाए हैं प्लांट। तो गुलाब भी बहुत अच्छा है और जितने भी spring season में फूल खिलते हैं, विंटर सीजनल प्लांट बहुत अच्छे से खिलते हैं। देखिए आज डहेलिया भी खिला हुआ है। कई दिन के बाद गार्डन में आए हैं, घर चले गए थे तो छत पे नहीं आए थे दो दिन से, दो तीन दिन से। तो बहुत अच्छे से सारे फूल खिल रहे हैं। तो गार्डन में इस टाइम बहुत ज़्यादा काम होते हैं, वही आज आप लोगों से शेयर करना है। तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहें और वीडियो अगर ज़रा से भी अच्छी लगे तो please like share and comment करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जो नए हैं हमारे चैनल पे। तो आज यही आप लोगों से शेयर करना है कि जो डोरमेंसी में चले गए थे प्लांट, उनकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो उन्हें आप प्रून कर लें क्योंकि लेट हो जाएगा तो फिर गार्डन में अच्छे से फूल भी नहीं मिलेंगे। तो चांदनी और ये जेट्रोपा और लगी लगी से हो गए हैं जो बोगनवेलिया और कनेर और हिबिस्कस हैं देसी, तो इनको आज हम प्रून करेंगे। बहुत सारे प्लांट हैं, साथ में आज सबको कर देंगे। और देखिए अभी तक इनमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी हो रही है, बहुत अच्छे से अभी तक हमारे गार्डन में हो रही है फ्लावरिंग गुड़हल में। और देखिए कितने पत्ते इस टाइम बिखरते हैं spring season में, बहुत ज़्यादा पत्तियां झड़ती हैं पीली होके। तो कोई घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि ये डोरमेंसी का टाइम इनका ख़त्म हुआ है और इनका ग्रोथ का सीज़न स्टार्ट हुआ है। तो साफ़ सफाई भी गार्डन की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गमले हटा हटा के चारों तरफ से सफाई करना है। और जो भी खाद वगैरह हम बनाते हैं नीचे बोरियों में जो हम भरते हैं किचन वेस्ट और पत्तियां, तो देखिए बहुत अच्छे से खाद बन जाती है। तो उनको भी अच्छे से सुखा के अपने टब वगैरह भर लें या फिर बोरियां भर के रख लें खाद की। जब भी हमें ज़रूरत होगी तो हम देते रहेंगे थोड़ी थोड़ी करके। गर्मी की सब्जियां लगाने के लिए तैयार कर रहे हैं टब। सब्जियों के छिलके और फलों के छिलके, नीचे पूरा कचरा भरा है और पत्ते भी हैं गार्डन के, और उस पर से ये इसको भी डाल दिया है। और देखिए रिपोर्ट करने का भी बहुत अच्छा टाइम है, तो जो भी सीड से बहुत सारे प्लांट रेडी होते हैं उनको भी रिपोर्ट कर लें।
और जितने भी परमानेंट प्लांट हैं जो अब डोरमेंसी से बाहर आ चुके हैं और उनमें ग्रोथ होने लगी है तो उनको भी अच्छे से प्रून कर लें, अच्छे से कट कर लें।
और उन्हें अच्छे से खाद पानी दे के फ्लावरिंग के लिए रेडी कर लें।
हम देखभाल नहीं करेंगे और उनका टाइम से अच्छे से देखभाल करना होता है, वो नहीं करेंगे, खाद पानी वगैरह नहीं देंगे तो कैसे हमें अच्छे अच्छे फ्लावर मिलेंगे और गार्डन में फूलों की कमी नहीं होगी अगर हम अच्छे से देखभाल करेंगे। और ये फरवरी में बहुत अच्छे से खिलते हैं जेबरीना होली होक और बहुत खूबसूरत भी लगते हैं। ऊपर से नीचे तक ये ब्रांच ये जितनी दिख रही है, ये फूलों से भर जाती है। तो अभी तो शुरू हुए हैं खिलना, आगे चल के पूरे भर जाएँगे जितने भी ब्रांचें हैं। नीचे से लेके ऊपर तक पूरा प्लांट भर जाता है फूलों से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चांदनी का प्लांट है और इस पर कलियाँ भी आ गई हैं, लेकिन ये एक ही ब्रांच है तो इसको हम कट कर देंगे। बारिशों में लगाया था, इसकी ज़्यादा ग्रोथ नहीं हो पाई है और इसको यहाँ से कट कर देंगे तो नीचे से घना हो जाएगा, कई सोर्स निकलेंगे नीचे से, तो इससे हमारा प्लांट घना हो जाता है और जब फ्लावरिंग सीजन स्टार्ट होता है तो उनमें ढेरों कलियाँ आती हैं। और इसमें जिसमें लगाया है, इसमें लहसुन और धनिया, सोया, ये सब बहुत अच्छे से मिलते रहे हैं सर्दियों भर और इनको अब निकाल लेंगे हम, क्योंकि सारा इसका जितना भी एनर्जी है, ये सारी एनर्जी अपने प्लांट को दे। तो ये गुलाबी वाला हिबिस्कस है, इसको भी लंबी ब्रांच थी, कट कर दिया है और इसकी कटिंग लगा सकते हैं बहुत अच्छे से, जो भी प्लांट हम काटें। ये कनेर है पिंक वाला, तो हाइब्रिड वाला है, इसको भी कट कर देंगे और इसकी कटिंग भी लगा देंगे। तो जो भी आप लोग कटिंग लगाना चाहें इस टाइम अपने गार्डन से या दूसरों के गार्डन से जो हमारे पास नहीं है, तो कहीं से भी लेके लगा सकते हैं, या अपने गार्डन के जो प्लांट हैं उनके और प्लांट बनाना चाहते हैं वो भी लगा सकते हैं। बहुत अच्छा टाइम है स्प्रिंग का। और देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है अभी। ये मल्टी पेटल्स वाले हिबिस्कस हैं और इसी में तीन चार प्लांट लगे हैं एक छोटे से ग्रो बैग में। बैंगन का भी प्लांट अपने आप से निकल आया था, उसमें बहुत अच्छे से कलियां आ गई हैं और इसी में बोगनवेलिया भी है। तो इसको आप लोगों से शेयर किया था कि एक ही ग्रो बैग में अपने हाथों से ग्रो बैग बनाया था और एक में कई प्लांट लगे हुए हैं और सारा ये कटिंग से हमने लगाया था, तो सारी कटिंग रेडी हो गई थी और अब बड़े बड़े प्लांट हो गए हैं और इनमें हमेशा फ्लावरिंग होती रहती है जो बोगनवेलिया है। तो आज इसको कट कर दिया है क्योंकि ये टाइम ही नहीं दे रहा था कि इसको कट करें, इसमें हमेशा फ्लावरिंग होती ही रहती थी। जब सोचते आज करेंगे कल करेंगे तो इसमें फ्लावरिंग बंद ही नहीं हो रही थी। फ्लावरिंग जब हो रही थी तो फिर काटने का, प्रून करने का मन भी नहीं किया, तो आज इसको कट कर रहे हैं। हवा चल रही है तो सारे फूल झड़ गए हैं। और इसी में दो प्लांट इसकी कटिंग लगा दी थी, यही मल्टी पेटल्स गुड़हल की, तो ये भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग पे है। अभी दिखाया आपको, आप लोगों को बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग है और सारी जो ब्रांचें हैं इनमें गुच्छों में कलियां हैं, लेकिन इसको कट कर देंगे, इससे और अच्छा हेल्दी बन जाएगा प्लांट और ज़्यादा घना हो जाएगा और अच्छे से ब्रांचें होंगी तो उनमें अच्छे से ज़्यादा फूल आएंगे।
देखिए कितनी अच्छी कलियाँ हैं और कितने अच्छे फूल भी खिले हुए हैं। तो इसमें तीन प्लांट हैं फ्लावर के, दो हिबिस्कस है और एक बोगनवेलिया और एक बैगन का बहुत अच्छा हेल्दी प्लांट और छोटा ग्रो बैग है, कोई ज़्यादा बड़ा भी नहीं है। तो अपने हाथों से ग्रो बैग बना के भी हम प्लांट लगा सकते हैं, अगर लगाना है तो। ज़्यादा महँगे गमले ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है और अच्छे से चलते हैं प्लांट, क्योंकि यह आप लोगों के सामने ही है। देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही थी, लेकिन हमने कट कर दिया है। और जो भी वेस्ट चीज़ है उसमें भी आप लोग लगा सकते हैं, जैसे बाल्टी है, टब है, टोकरियाँ हैं जो हमारे किचन में निकलती रहती हैं। तो बहुत अच्छे से गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हैं, शुरुआत कर सकते हैं। देखिए ये छोटा सा ग्रो बैग है और इतने सारे इसमें फ्लावरिंग हो रही है। देखिए कितने प्लांट हैं इसमें, तीन प्लांट तो फ्लावर वाले हैं, एक बोगनवेलिया ये वाला और ये दोनों अलग अलग कटिंग सब रेडी हो गई हैं हिबिस्कस की, और ये बैगन है और उसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी हो रही है बैगन में। देखिए कितना अच्छा है हेल्दी सा बैगन, और इसमें हम गुड़ाई भी नहीं कर पाते हैं, इतना छोटा है, इसमें मिट्टी इतनी टाइट हो गई है क्योंकि तीन चार प्लांट हैं और छोटा सा ग्रो बैग है। तो और ये वाला देखिए, ये ब्रांच सूख सी गई है, टूट सी गई है, ये स्थल कमल है और इसमें सारी पत्तियां गिर गई हैं, ऐसा लगता है कि मर जाएगा, लेकिन इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। न्यू न्यू सूट्स निकल रही हैं और इसमें पत्तियां आ रही हैं छोटी छोटी सी। तो इसकी जो ब्रांच है इसको कट कर देंगे कि अच्छे से इसकी ग्रोथ हो और घना हो जाए प्लांट। जब हमारा प्लांट घना हो जाता है तभी तो खूबसूरत होता है और तभी हेल्दी पत्तियां आती हैं और अच्छा लगता है। तो इसीलिए टाइम से प्रून करना भी ज़रूरी है, कटिंग करते रहना चाहिए और कटिंग लगाते भी रहना चाहिए। और इस वाले जो कलर वाली बाल्टी है इसमें भी लगा है स्थल कमल, और इसी में दो प्लांट हमने ये जेबरीना होली होक के लगा दिए थे, तो बहुत अच्छे से ग्रोथ है और बहुत हेल्दी है और उसमें कलियां भरी पड़ी हैं। और जेबरीना होलीहोक में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई और इतनी सारी कटिंग मिली है और बहुत सारी अभी और करनी ही है, चांदनी की और अभी मधु कामनी की, मधु मालती की, और मेहंदी भी हमारी सूख सी गई है, उसको भी करना है। और ये मिर्ची हिबिस्कस है, इसको नहीं करेंगे, इसकी हमने पहले ही कर दी थी और इसमें कलियां चारों तरफ लगी हुई हैं, भरी हुई हैं। और ये अलमंडा प्लांट है और इसी में अपने आप से बैंगन भी निकल आए थे, उनमें बैंगन भी लग रहे थे, तो अलमंडा को भी पहले ही कट कर दिया था हमने और उसमें ग्रोथ भी स्टार्ट है। और ये वाला हिबिस्कस भी करना है, इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है, तो उसको रूट बाउंड भी वो हो गया है, उसको रिपोर्ट भी करना होगा। और ये वाला बहुत बड़े से गमले में लगा है, हमारा दूसरे कलर का हिबिस्कस है, तो इसकी ग्रोथ भी कभी अच्छी रहती है कभी ख़राब, तो इसको भी पूरा प्रून कर देंगे। जो सूखी टहनियाँ हैं उनको हटा दें, जो पत्ते हैं सारे निकाल दें और अच्छे से फिर नीम ऑयल का स्प्रे करना है, जितने भी प्लांट हमने प्रून किए हैं सभी में। और खाद तो बाद में देंगे, अभी नहीं देंगे, क्योंकि सारे जितने भी हैं उनको प्रून करेंगे। ये मधुकामिनी है और ये बेला है दो प्लांट तो इनको भी अच्छे से करना है हमें प्रूनिंग और गुड़ाई और खाद तो बाद में देंगे। अभी हमने प्रून किया है और अच्छे से साफ़ सफ़ाई गार्डन की की है और खाद वगैरह सुखा के रखा है तो इतनी सारी कटिंग मिली है और अभी ढेर सारी मिलने वाली है क्योंकि अभी बहुत सारे प्लांट हमारे बाकी हैं प्रूनिंग के लिए, कटिंग के लिए और ये कनेर है तो इनको हम कटिंग लगा देंगे जो भी लगा पाएँगे। और देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग अभी भी हो रही है। और इतना सारा जो कूड़ा कचरा निकलता है तो इसकी मिट्टी बहुत अच्छी होती है और इसकी खाद बहुत अच्छी बनती है तो कभी भी ना फेंकें अपने गार्डन से और सफ़ाई का बहुत ख्याल रखें और अच्छे से गुड़ाई करते रहें, मिट्टी ज़्यादा गीली ना रहे। मिट्टी गीली रहती है तभी फंगस लग के मर जाते हैं प्लांट। तो अच्छे से मिट्टी सूख जाएगी तभी हम खाद देंगे और आप लोगों से शेयर भी करेंगे। कैसी लगी फ्रेंड्स हमारी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना और फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में नई टॉपिक के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।